सब्सक्राइब कीजिए the perfect classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 21 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। 8 दिसंबर 2020 की worksheet है, क्लास सेवन्थ की, विषय है हिंदी। आपने सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता झांसी की रानी छठी कक्षा में पढ़ी होगी, ठीक है। इस कविता में ठाकुर कुंवर सिंह का नाम भी आया है। आपको कविता की पंक्तियाँ याद आ रही होंगी, एक बार फिर से इन पंक्तियों को पढ़िए। इस स्वतंत्रता महायज्ञ में कई वीरवर आए काम, नाना धुंधुपूत तांतिया चतुर अजीमुल्ला सरनाम, अहमद शाह मौलवी ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक अभिराम, भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम। यहाँ स्वतंत्र संग्राम के उसी वीर कुंवर सिंह के बारे में जानकारी दी जा रही है। सन अठारह सौ सत्तावन के व्यापक सशस्त्र विद्रोह ने भारत में ब्रिटिश शासन की जड़ों को हिला दिया। भारत में ब्रिटिश शासन ने जिस दमन नीति को आरंभ किया उसके विरुद्ध विद्रोह शुरू हो गया था। मार्च अठारह सौ सत्तावन में बैरकपुर में अंग्रेज़ों ने विरुद्ध अंग्रेज़ों के विरुद्ध बगावत करने पर मंगल पांडे को 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दी गई। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में भारतीय सैनिकों ने ब्रिटिश अधिकारियों के विरुद्ध आंदोलन किया और सीधे दिल्ली की ओर कूच कर गए। दिल्ली कुंवर सिंह में तैनात सैनिकों के साथ मिलकर, यहाँ पर यह है बच्चों की दिल्ली में कुंवर सिंह ने तैनात सैनिकों के साथ मिलकर 11 मई को उन्होंने दिल्ली पर कब्जा कर लिया और अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर को भारत का शासक घोषित कर दिया। ये विद्रोह जंगल की आग की भांति दूर दूर तक फैल गया। कई महीनों तक उत्तरी और मध्य भारत के विस्तृत भूभाग पर विद्रोहियों का कब्जा रहा। दिल्ली के अतिरिक्त जहां अत्यधिक भीषण युद्ध हुआ वे केंद्र थे कानपुर, लखनऊ, बरेली, बुंदेलखंड और आरा। इसके साथ ही देश के अन्य कई भागों में स्थानीय विद्रोह हुए। विद्रोह के मुख्य नेताओं में नाना साहब, तात्या टोपे, बख्त खान, अजीमुल्ला खान, रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, बेगम हजरत महल, बेगम हजरत महल, हजरत महल कुंवर सिंह, मौलवी अहमदुल्ला, बहादुर खान और रामतुला राम थे। अठारह सौ सत्तावन का आंदोलन स्वतंत्रता प्राप्ति की दिशा में एक दृढ़ कदम था। आगे चलकर जिस राष्ट्रीय एकता और आंदोलन की नींव पड़ी। उसकी आधारभूमि को निर्मित करने का काम अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन ने किया। भारत में सांप्रदायिक सद्भाव को बढ़ाने की दिशा में भी इस आंदोलन का विशेष महत्व है। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर वन है, सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता झांसी की रानी में किस पंक्ति में वीर कुंवर सिंह का नाम दिया गया है, वह पंक्ति लिखिए। तो हम ये पंक्ति लिख देंगे बच्चों। अहमद शाह मौलवी ठाकुर कुंवर सिंह, देखिए यहाँ पर इनका नाम आया। अहमद शाह मौलवी ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक अभिराम भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम। ठीक है, ये लिख देना आप। अब क्वेश्चन नंबर टू है, वीर कुंवर सिंह के बारे में क्या जानकारी दी गई? तो इसका आंसर आप यहाँ लिखेंगे, ये देखकर ऐसे लिखना है, मतलब यहाँ नहीं लिखेंगे लेकिन यहाँ से देखकर लिखेंगे। ठीक है बच्चों, वीर कुंवर सिंह के बारे में जानकारी दी गई है कि वह एक स्वतंत्रता सेनानी थे और दिल्ली में कुंवर सिंह ने तैनात सैनिकों के साथ मिलकर 11 मई को दिल्ली पर कब्जा कर लिया और अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर को भारत का शासक घोषित कर दिया। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन थ्री हो गया। अब क्वेश्चन नंबर फोर है, अठारह सौ सत्तावन के भीषण युद्ध का केंद्र कौन-कौन सी जगह थी? तो आप आंसर में लिखेंगे दिल्ली, कानपुर, लखनऊ, बरेली, बुंदेलखंड और आरा। ठीक है बच्चों, अब क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन फोर है, विद्रोह के मुख्य नेता कौन-कौन थे? तो ये भी worksheet में ही है, आप worksheet में से देख के लिखेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पर है इसका आंसर, ये रहा। आप लिखेंगे विद्रोह के प्रमुख नेताओं में नाना साहब, तात्या टोपे, ठीक है, बख्त खान, अजीमुल्ला खान, रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल। ठीक है, ये दो दो बार लिख के बेगम हजरत महल एक बार का काट देना। कुंवर सिंह, मौलवी अहमदुल्ला, बहादुर शाह जफर मतलब बहादुर खान का नाम भी एक, बहादुर शाह जफर भी थे वैसे इसमें, और राम तुलाराम थे। ठीक है, तो जो आपको यहाँ आंसर है बस आप ये लिख देंगे। ये दो बार लिखा हुआ है यहाँ पर, बेगम हजरत महल, इसे काट देना एक बार। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में झांसी की रानी कविता में क्या-क्या जानकारी मिली लिखिए। तो इसका आंसर भी worksheet में है बच्चों, जो जानकारी मिली देखिए आप यहाँ से लिखेंगे। सन अठारह सौ सत्तावन के व्यापक सशस्त्र विद्रोह ने भारत में ब्रिटिश शासन की जड़ों को हिला दिया। भारत में ब्रिटिश शासन ने जिस दमनकारी नीति को, मतलब दमन नीति को आरंभ किया, दमनकारी नीति भी लिख सकते हैं आप इस जगह, उसके विरुद्ध विद्रोह शुरू हो गया था।
मार्च अठारह सौ सत्तावन में बैरकपुर में अंग्रेज़ों के विरुद्ध बगावत करने पर मंगल पांडे को 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दी गई। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में भारतीय सैनिकों ने ब्रिटिश अधिकारियों के विरुद्ध आंदोलन किया और सीधे दिल्ली की ओर कूच कर गए। दिल्ली कुंवर सिंह में तैनात, यहाँ पर आपको थोड़ा सा चेंज करने की ज़रूरत है बच्चों, या आप ना भी लिखें ये लाइन तो भी कोई बात नहीं है, ठीक है। आप इस लाइन को काट ही दीजिए, बस यहाँ तक कर लीजिए, फिर आप यहाँ से लिखना शुरू कीजिए, यहाँ से, क्योंकि इसमें थोड़ी सी मिस्टेक है तो आप यहाँ से लिख देना। ये विद्रोह जंगल की आग की भांति दूर दूर तक फैल गया, ठीक है। यहाँ से कर लीजिए पांचवा, जंगल की आग की भांति दूर दूर तक फैल गया। कई महीनों तक उत्तरी और मध्य भारत के विस्तृत भूभाग पर विद्रोहियों का कब्जा रहा, ठीक है। और ये यहीं तक लिख देना, बस कुछ कर गए, ठीक है। तो बस ये आंसर भी आपका शॉर्ट हो गया। तो ये आपकी worksheet सॉल्व हो गई स्टूडेंट्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.